हाय गाइस, vue router का एक और एडवांस टॉपिक हम लोग देखेंगे जो कि हमारा है Transition. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नहीं है, आप चाहें तो इसको स्किप कर सकते हैं, पर मैं चाहता हूँ कि पढ़ लीजिए इसको भी, because है तो। इसमें आप App Level Transition कर सकते हैं और पर रूट Transition भी कर सकते हैं। Transition मतलब थोड़ा सा एनिमेशन होता है वो आपको दिखेगा जब आप एक रूट से दूसरे रूट पे स्विच करेंगे तब। In order to use transition on your route component and animate navigation you need to use v slot API। तो v slot API हमें यूज़ करने की आवश्यकता पड़ेगी। इस पर अगर क्लिक करेंगे तो आपको ये लेके जाएगा API documentation में, और जहाँ पर इन्होंने गड़बड़ कर दिया है because specific तो कुछ लेके दिखाया नहीं। कोई नहीं, हम लोग वापस आते हैं because मैंने तो एग्जाम्पल बनाया हुआ है। सो कैसे इसको लिखना है, ये राउटर व्यू इन्होंने यूज़ किया, बट हम लोग यहाँ पर कैपिटल लेटर वाला यूज़ करेंगे। यहाँ पर we slot आपको लिखना पड़ेगा, साथ में यहाँ पर एक कॉम्पोनेंट इस तरीके से वो लिखना है, कर्ली ओपन कर्ली क्लोज के अंदर में, फिर इसके अंदर में Transition. अच्छा, व्यू जैसे मुझे अपने Transition पढ़ा है वो आपको पता होना चाहिए, तभी आप इसका यूज़ कर पाएंगे। थोड़ा सा CSS animation आपको पता होना चाहिए, तभी आप इसका यूज़ कर पाएंगे, वरना नहीं। अगर आपको नहीं आता तो पहले इसको देख लीजिए, मैंने व्यू में बताया है Transition टॉपिक, वहाँ देख सकते हैं। CSS animation आप देख सकते हैं। अगर नहीं देखना है तो आप इस टॉपिक को स्किप भी कर सकते हैं, जैसे कि मैंने कहा। लेकिन आप अगर अपने एप्लीकेशन में Transition लगाना चाहते हैं तो फिर आप वह नहीं कर पाएंगे, इसको वो देखना ही पड़ेगा, सीखना ही पड़ेगा। तो Transition यहाँ पर लगाना है, फिर नेम, इसका एक डिफ़ॉल्ट नेम होता है हर एक Transition का, मतलब Transition का एक डिफ़ॉल्ट नेम होता है। आपको डिफ़ॉल्ट नेम के साथ जाना नहीं चाहते तो आप यहाँ पर एक नेम स्पेसिफाई कर सकते हैं। फिर इसके अकॉर्डिंग आपका CSS का जो क्लास नेम होगा वह चेंज हो जाएगा। वो आपको प्रैक्टिकली दिखा दूंगा, मैंने Transition वाला टॉपिक में भी बताया हुआ है vue JS में। उसके बाद यहाँ पर कॉम्पोनेंट लिखना है और यहाँ पर आपको यूज़ करना है कॉलन is, और यहाँ पर आपको कॉम्पोनेंट लिखना है यहाँ पर, और Transition को बंद करना है और ये राउटर व्यू बंद करना है। इससे आपका एप्लीकेशन लेवल पर Transition लग जाएगा। जो भी आप Transition देंगे CSS में लिखेंगे वह Transition आपका वर्क करेगा। उस तरीके से पर रूट Transition भी है, जहाँ पर आप मेटा प्रॉपर्टी या फिर मेटा डेटा लिख कर, मेटा फील्ड्स लिख कर अपने हर एक रूट के लिए Transition डिफाइन कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो अलग अलग कर सकते हैं, चाहें तो सेम कर सकते हैं। सेम करेंगे तो सेम मेटा प्रॉपर्टी यूज़ कर सकते हैं, जाहिर सी बात है। अलग अलग यूज़ करते हैं, अलग अलग Transition करना चाहेंगे आप, उसका कैसे यूज़ करना है, यहाँ पर we slot लिखना है, कॉम्पोनेंट रूट, उसके बाद Transition नेम लिखना है root dot meta dot transition, यानी कि इसको आप एक्सेस कर सकते हैं। ये जो आपका मेटा Transition का जो प्रॉपर्टी है इसको आप यहाँ पर एक्सेस कर सकते हैं कुछ इस तरीके से, root dot meta dot transition. ये जो रूट है ये यहाँ पर आप यहाँ से आपको मिल जा रहा है, we slot में हमें ये एक्सेस देखने को मिल जाता है। ये Transition लिखा यहाँ से आ रहा है, यानी कि अगर हमारा मेटा फील्ड्स आ रहा है तो बढ़िया, नहीं आ रहा तो हम लोग फैड यूज़ करेंगे। ये डिफॉल्ट समझ लीजिए कि इसका नाम रहेगा, और बाकी का जो कंपोनेंट है Transition व्यू इस तरीके से आपको देखने को मिलता है। सो ये है। और डायनेमिक की बात करूँ तो डायनेमिक में कुछ खास है नहीं, वही Transition नेम वगैरह मेटा फील्ड का यूज़ करके use a dynamic transition name, dynamic transition name यहाँ पर यूज़ करने का, और आफ्टर ईच इस तरीके से Transition जो डायनेमिक नेम हो सकता है वो आप कर सकते हैं, बट ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इसमें क्या है, इसमें ये है कि एक नाम आएगा डायनेमिक, उसको स्प्लिट किया गया है और उसको यहाँ पर यूज़ किया गया है, तो बट ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है मैं समझता हूँ।
सो बस इसको हम लोग थ्योरी यही है इसका, मैंने अलग से PPT इसका बनाया हुआ नहीं है, यहाँ से मैंने आपको दिखा दिया। वैसे यहाँ से ज़्यादा देखना ज़्यादा ज़रूरी होता है, यही आपको इसी पे डिपेंड रहना है, मेरे पे डिपेंड रहने के बजाय। अब इसका प्रैक्टिकल देखते हैं और समझते हैं इसका पूरा कोडिंग स्ट्रक्चर क्या क्या हो सकता है। सो एक प्रोजेक्ट में क्रिएट करना है, npm init vue latest लिख कर इंटरप्रेस करते हैं। इंटरप्रेस करते ही मैं पूछिएगा कि कौन सा प्रोजेक्ट आपको नाम रखना है, तो ch11 नाम रखेंगे और इंटरप्रेस करते जाना है और cd ch11 करके इसके अंदर चलते हैं, npm i करके इसको इंस्टॉल कर लेते हैं पैकेजेस को। इसमें ज़्यादा टॉपिक बचा हुआ नहीं है, Vue Router हमारा ख़त्म होने को है लगभग, तो थोड़ा सा पेशेंस बना के रखिए और कुछ और वीडियोस देख लीजिए, फिर आपका ये टॉपिक यानी कि ये पूरा कोर्स ही ख़त्म हो जाएगा। अभी हमारा ये इंस्टॉल किया, हम लोग इसमें npm i करके Vue Router 4 को इंस्टॉल कर लेंगे क्विकली, ये भी हमारा इंस्टॉल हो जाएगा। चलिए इंस्टॉल हो गया। हम लोग क्या करेंगे, इसमें से SRC को डिलीट कर देंगे because ये हमें चाहिए नहीं, और ch4 का जगह इसको हम लोग कॉपी करके पेस्ट करेंगे और थोड़ा सा मैं एडिट कर दूंगा इसमें। तो एडिट करते हैं और इसको पेस्ट करते हैं। तो मैंने पेस्ट कर दिया। हम लोग इसको रन करके देख लेते हैं एक बार कि इसमें दिखता क्या, npm run dev किया और यहाँ पर इसको हम लोग देखेंगे तो हमें कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। इंस्पेक्ट करके हम लोग आते हैं कंसोल में, इसको थोड़ा सा छोटा कर दूँ, इसको ज़्यादा आवश्यकता नहीं है। अभी कोई भी Transition आपको दिखाई नहीं देता, जैसे आप देख सकते हैं आप सभी रूट्स में जा रहे हैं लेकिन कोई भी Transition इफेक्ट आपको देखने को नहीं मिलता है, वो इसमें लगा हुआ नहीं है, सिंपल सी बात है। मैं आता हूँ इसमें और कोड में आते हैं, यहाँ होम में मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा हम लोग इसमें और टेक्स्ट बढ़ाते हैं यहाँ पर। सो h1 के नीचे एक p tag लिखते हैं और इसमें इतना लिखते हैं। अभी Transition चूँकि आप यूज़ करते हो, Transition को रूट एलिमेंट चाहिए होता है, तब यहाँ पर रूट एलिमेंट तो है नहीं, एक ये एलिमेंट हो गया, एक ये एलिमेंट हो गया, टेम्पलेट के अंदर दो एलिमेंट है, यानी कि कोई भी रूट एलिमेंट नहीं है, सिबलिंग हो गया दोनों साथ में। तो इसको हमें क्या करना पड़ेगा, एक डिव के अंदर में डालना पड़ेगा। तो एक डिव बनाइए और यहाँ पर रखिए, तभी हमारा Transition वर्क करेगा, वरना नहीं करेगा। मैं आपको ये कमेंट में भी लिख के रख देता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पर लिख दिया transition require single root so wrapped in div, इसलिए मैंने रैप किया इसको डिव में। और यहाँ पर ये रेजेक्स का टॉपिक नहीं है, बजाय इसके ये Transition का टॉपिक है, ये मैंने चेंज कर दिया। अभी इसको यहाँ पर करते हैं because इसका इसमें और कोई काम नहीं है होम वाले में। तो मैं क्या करता हूँ, होम वाले को क्लोज कर देते हैं। इसमें मैंने टेक्स्ट लिखा है, ध्यान रहे, ताकि आपको दिखाई देगा Transition इफेक्ट। सो हमें आना है app.vue में और यहाँ जो हम लोग राउटर व्यू लिखते हैं because यहीं पर हमारा रेंडर होता है, जो भी कंपोनेंट है, चाहे वो होम हो, अबाउट हो, कॉन्टैक्ट हो, पोस्ट हो या पोस्ट आईडी के साथ हो, यहीं पर होता है। तो इसको अब हमें ऐसे नहीं लिखना है, अब हमें इसको इसमें Transition लगाना पड़ेगा। तो इसको ऐसे लिखने से हमारा काम नहीं आना। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ App Level Transition Route कैसे यहाँ पर आप यूज़ करेंगे। App Level Transition भी आप इसको कह सकते हैं। तो कैसे यूज़ करेंगे, आपको लिखना है राउटर व्यू, राउटर व्यू जो हमने इंपोर्ट किया हुआ, इसका ओपनिंग और क्लोजिंग आपको दोनों लिखना है और इंटरप्रेस कीजिए। इसके अंदर में आपको यूज़ करना है Transition. इसके अलावा राउटर व्यू में अब आपको we slot use करना पड़ेगा, तो we slot और व्यू स्लॉट के अंदर में आपको लिखना है कॉम्पोनेंट, कॉम्पोनेंट का सी कैपिटल होना चाहिए, तो ये कॉम्पोनेंट इस तरीके से लिखना है। उसके बाद इसके अंदर आइए और यहाँ पर आपको Transition लिखना है, हम लोग कैपिटल वाला यूज़ करेंगे, Transition हमने लिखा और इसका भी ओपनिंग क्लोजिंग बनेगा। और यहाँ पर आपको लिखना है नेम, और नेम में आप कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे मैं एक स्ट्रिंग दे रहा हूँ फैड, आप अपनी मर्जी से कोई भी नाम दे सकते हैं। और यही इसी नाम का हमारे नीचे यहाँ CSS बनेगा। अभी हम लोग बनाएंगे उसको कुछ देर में, लेकिन अभी के लिए सिर्फ नेम दिया। उसके बाद यहाँ पर हम लोग जो कंपोनेंट है वह लिख देंगे, तो कंपोनेंट, और यहाँ पर इसको मैं पहले बंद कर देता हूँ। इसको ईज लिखना है, ईज लिखने के बाद इक्वल कंपोनेंट, बस ये लिखिए। और इसमें कुछ करना है नहीं, ये रिक्वेस्ट कंप्लीशन रिजॉल्व फेल्ड, इसको क्लोज कर, इसका कोई काम नहीं। सो राउटर व्यू we slot लिखना है, यहाँ पर कंपोनेंट लिखना है एज जैसे उन्होंने कहा। Transition नेम हमने दिया है फैड, इसका CSS हमारा बनेगा, मतलब हम डिफ़ॉल्ट नेम के साथ नहीं जा रहे हैं, हम लोग अपना थोड़ा सा अपना नाम उसमें ऐड करेंगे। कंपोनेंट, और ये आपको इस तरीके से लिखना है। तो कंपोनेंट हमारा Transition होकर दिखने लगेगा, लेकिन Transition किस तरह का होना चाहिए, फैड इफेक्ट का होना चाहिए। तो उसके लिए हमने CSS लिखा हुआ नहीं है, उसके लिए हमें CSS नीचे लिखना पड़ेगा और यहाँ आना पड़ेगा। तो स्टाइल में आइए यहाँ पर और डॉट फैड लिखना, फैड हमने लिखा ये वाला जो नाम था उसकी वजह से डॉट फैड, और इसमें हमें अलग अलग मिलता है, जैसे इंटर फ्रॉम, ये हमने Transition Vue JS में ही देखा होगा। उसके बाद यही सेम हम लोग अप्लाई करेंगे किसमें, फैड लीव टू इसमें, और इसमें हम लोग ओपेसिटी सिर्फ कर देंगे 0 का। ओके, उसके बाद इसी तरीके से इसको अगर मैं कॉपी पेस्ट करूँ या ना करूँ, पेस्ट कर लेते हैं। तो ये हो गया, जब इंटर फ्रॉम और लीव टू होगा तब ओपेसिटी इसका 0 रहेगा, लेकिन जब इंटर एक्टिव होगा, एक्टिव और लीव एक्टिव होगा, तो इसका यहाँ पर Transition इफेक्ट क्या होगा, वो हम लोग यहाँ पर Transition इसका ओपेसिटी देंगे, इसको हम ओपेसिटी देंगे 0.5। ये आपको CSS animation पता होना चाहिए तभी आपको समझ में आएगा कि इसमें आप लिख क्या रहे हैं। यहाँ Transition का स्पेल हमने गलत लिख दिया हुआ है, 0.5 सेकेंड। और ईज आउट, ईज इन भी हो सकता है, ईज आउट भी हो सकता है, ईज इन आउट भी हो सकता है। हम लोग ईज आउट इसमें यूज़ करते हैं, इसको सेव किया। अभी ये जो हमने एनिमेशन इसमें लगा है फेड इन फेड, मतलब फेड होने का, वह हमारा इसमें इस कॉम्पोनेंट में यानी कि सभी कॉम्पोनेंट में अप्लाई हो जाएगा। इसको सेव कीजिए। सेव करने के बाद देखते हैं कि क्या होता है और क्या इसमें प्रॉब्लम है जिसको हम लोग कैसे दूर कर सकते हैं। ओके, सो I think चलिए देखते हैं, होपफुली काम करना चाहिए। यहाँ पर आते हैं, इसको हार्ड रिफ्रेश करते हैं। देखिए हमारा फेड होकर ये आ रहा है, आपको दिख रहा होगा। होम में आएंगे, देखिए इस तरीके से आ रहा है, कॉन्टैक्ट में कुछ इस तरीके से आ रहा है, पोस्ट में कुछ इस तरीके से आ रहा है। इसमें थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि प्रॉब्लम हो रहा है। इसमें दो प्रॉब्लम है। एक प्रॉब्लम है कि देखिए होम, यहाँ पर हम लोग फिर से देखें, होम में हमारा एक ही एलिमेंट है, तो रूट एलिमेंट में ये हमारा सही तरीके से काम कर रहा है। हमने इसको डिव के अंदर में डाल के इसको ठीक कर लिया था। आप होम में जाएंगे, इसको हमने डिव के अंदर में डाल के ठीक कर लिया था। अगर इसको डिव के अंदर में नहीं डालते, मान लीजिए कि ये डिव के अंदर में ना होता तो क्या होता, सेव करते हैं, डिव के अंदर में नहीं है, अभी Transition हमने इसमें लगाया हुआ, तो इसमें क्या आएगा, हमें एक एरर दिखाई देगा। ये फिर से दिखाता हूँ, देखिए एरर दिखाई देगा। ये कहेगा कि इनसाइड Transition, थोड़ा सा बड़ा कर दूँ क्या, ये कहेगा कि Vue warn component inside transition renders non element root node that can not be animated. तो ये एनिमेटेड नहीं हो सकता, ये वार्निंग दे रहा है। तो इसको रूट बनाना पड़ेगा। तो रूट बनाने के लिए हमने डिव का यूज़ किया हुआ था, जैसे आपने देखा था। तो वापस से डिव को लेकर आते हैं, जैसे डिव को लेकर आएंगे फिर वैसे ही वह हमारा वार्निंग जो है यहाँ से गायब हो जाएगा। अब चूँकि ये ऐप लेवल पर है तो हर एक कंपोनेंट आपको इसका ध्यान रखना है। जैसे अबाउट में एक ही है तो ये हमारा सही काम कर रहा, कॉन्टैक्ट में एक ही है सही काम कर रहा, पोस्ट में हमारा फिर ये गड़बड़ काम कर रहा है। देखिए यहाँ पर आपको बता रहा है कि आपका रूट एलिमेंट नहीं थे। तो चलिए पोस्ट में देख लेते हैं और इसको ठीक कर लेते हैं। पहले पोस्ट में आइए और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने h1 लिखा है और एक डिव लिखा हुआ। तो इन सबको क्या करना पड़ेगा, एक डिव के अंदर में डाल देते हैं। सो इसको हटाते हैं, इसमें डिव एक बनाते हैं, यहीं पर पेस्ट कर दीजिए, इसको सेव कर दीजिए। अब ये वार्निंग हमारा इस पर नहीं आएगा। वापस से होम में चलते हैं, इसको रिफ्रेश करते हैं। अबाउट में, कॉन्टैक्ट में, पोस्ट में देखिए कोई एरर नहीं है। इस पर क्लिक करेंगे, इस पर हमारा अभी ये आ रहा है, तो हम लोग इसको भी ठीक कर लेते हैं पोस्ट डिटेल को। तो पोस्ट डिटेल में आते हैं, यहाँ पर देखिए दो दो हमने लिख दिया है एक साथ सेपलिंग में, तो इसको हटाते हैं डिव और यहाँ पर सेव कर दिया। अब इसमें भी वह एरर नहीं आएगा। सो वापस से होम में हार्ड रिफ्रेश करता हूँ, अबाउट, कॉन्टैक्ट, पोस्ट और यहाँ पर जाएंगे तो देखिए कोई एरर नहीं है। लेकिन इसमें अभी भी एक हमारा प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ये है कि पहला कंपोनेंट ट्रांजिट होने से पहले दूसरा आ जा रहा है। आपने ध्यान दिया होगा, देखिए होम से हम लोग अबाउट में जाते हैं तो होम है यही ख़त्म होने वाला होता है तब तक हमारा अबाउट आ जाता है। इसमें भी देखिए तो ये अच्छा नहीं दिख रहा, पोस्ट में देखिए इस तरीके से दिख रहा है, यहाँ पे देखेंगे तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है, ख़राब दिख रहा है। तो इसको फिक्स कर सकते हैं, इसमें मोड आप सेट कर सकते हैं, इसमें अलग अलग मोड आपको मिलते हैं। इसके लिए हमें जाना पड़ेगा app.vue में और यहाँ पर आप मोड देखिए, आपको मोड सेट करना है, राउटर नहीं Transition में मोड होता है, तो यहाँ पर आना है और मोड में आपको अलग अलग मोड मिलेगा। इसमें आपको मिलता है एक मोड जो अभी आप डिफ़ॉल्ट देख रहे हैं, एक इसमें होता है आउट इन, एक इन आउट। इन आउट का मैं आपको भी अभी हम लोग पहले देख लेते हैं कि अभी किस तरीके से हो रहा है। अभी एक आता है और एक जाता है दूसरा आता है, मतलब एक जाने से पहले दूसरा आता है, इस तरीके से होता है। तो इसमें देखिए जैसे अबाउट में क्लिक करूँ, देखिए गायब होने से पहले दूसरा आ रहा है, इस तरीके से हो रहा है। अभी इसमें एक है मोड इन आउट, कहाँ गया हमारा इन आउट, इस तरीके से इन आउट। तो इसमें क्या होगा कि पहले आएगा उसके बाद दूसरा वाला जाएगा। यहाँ पर आते हैं, इसको रिफ्रेश करते हैं, देखिए होम में अभी हम लोग हैं, अबाउट में तो ये आया, उसके बाद होम गया, अभी कॉन्टैक्ट आएगा फिर हमारा अबाउट जाएगा, तो इन आउट, समझ में आ रहा है। तो हमें क्या करना है, हमें इसमें चाहिए आउट इन, मतलब आउट हो जाए उसके बाद इन हो। तो एक और मोड यहाँ पर हमें मिल जाता है, इसका जस्ट उल्टा आउट इन, यहाँ पर आउट इन, इसको लिखिए, सेव कीजिए। अभी हमारा जो प्रॉब्लम हो रहा था वो नहीं होगा। कौन सा प्रॉब्लम, अगर मैं डिफ़ॉल्ट करके आपको दिखाऊँ, सेव करें यहाँ पर, और यहाँ आते हैं होम में, इसको वापस से रिफ्रेश करते हैं। देखिए अबाउट में मैंने क्लिक किया तो ये गायब होने से पहले ही ये आ जा रहा था। वह जो प्रॉब्लम था हमारा वह अब नहीं होगा, because इसमें हमने एक मोड डाला हुआ है कि आउट उसके बाद इन हो। सो नाम से ही पता चल जाता है सब कुछ। देखिए यहाँ पर आए मैं इसको करते हैं रिफ्रेश। अभी होम पेज में भी अबाउट में जाएंगे तो ये आउट होगा, उसके बाद हमारा अबाउट आएगा, फिर अबाउट हमारा आउट होगा, फिर कॉन्टैक्ट आएगा। तो ये अच्छा दिख रहा है और सब कुछ बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। तो ये होता है आपका Transition लगाना ऐप लेवल पर सभी रूट्स में, ये आपका काम करेगा अगर आपको चाहिए तो इस तरीके से आप कर सकते हैं इसमें Transition. अभी दिखाता हूँ कि रूट लेवल पे कैसे कर सकते हैं, यानी कि अबाउट में कुछ और Transition लगाना हो, होम में कुछ और लगाना हो, तो सभी में सेम है, लेकिन अगर रूट लेवल पे अगर लगाना हो अलग अलग Transition तो कैसे लगाएंगे वह देख लीजिए। उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले इसको मैं कमेंट कर देता हूँ, यहाँ से यहाँ तक का कमेंट लगाते हैं, because ये तो अब देखना नहीं है, बस यहीं पर हमें करना है, बाकी सारी चीज़ें तो हमने देख ली हुई, इसमें से कुछ भी हमें चेंज नहीं करना। सो क्लोज कर, इसको भी क्लोज कर देता हूँ। सो यहाँ पर हम लोग देखेंगे route level transition. So route level transition, route transition route, ये हमारा टॉपिक है। रूट को कैसे Transition लगाते हैं, रूट पे कैसे Transition लगाते हैं, ये देखा। अभी इसके लिए हमें मेटा चाहिए होगा, कोई तो एक स्पेसिफिक डेटा चाहिए होगा जिससे हम लोग यूनिकली आइडेंटिफाई कर पाएँ कि इस रूट पे हमें लगाना है। तो उसके लिए मेटा फील्ड चाहिए होगा। हम लोग चलते हैं राउटर में, यहाँ पर index.js में, और किस किस में मुझे लगाना है, मुझे लगाना है एक होम में, तो यहाँ ये कॉमा देना है। फिर मेटा हम लोग जैसे लिखते हैं, जैसे मैं इसमें मेटा Transition और स्लाइड लेफ्ट लिखना चाहता हूँ, तो मैंने लिख दिया मेटा Transition स्लाइड लेफ्ट, और उसी तरीके से अबाउट को मैं स्लाइड राइट बनाऊँगा, तो मैंने यहाँ पर कॉमा लिखा और इसको Transition नाम दे दिया। हम लोग to.meta.transition करके इस वैल्यू को एक्सेस कर सकते हैं, इसमें to.meta.transition करके स्लाइड लेफ्ट को एक्सेस कर सकते हैं। तो अलग अलग हम लोग लगाएंगे इसमें, देखिए कि कैसे। यहाँ ये app.vue में, और यहाँ पर बिल्कुल वैसे ही ये जो हमने ऐसे किया था ये वाला ही हमें यहाँ पर यूज़ करना है, बट कुछ चीज़ हमें चेंज करनी पड़ेगी। आपको प्रॉपर लिख के दिखा देता हूँ। राउटर व्यू, और ये हमारा हो जाएगा ओपनिंग क्लोजिंग। यहाँ पर हमें we slot use करना है, और we slot में अब की बार हमें दो चीज़ें मिल जाएगी, एक तो कंपोनेंट मिलता है और दूसरा हमें रूट मिलेगा, जिससे हम लोग टू को एक्सेस कर सकेंगे, मतलब मेटा को एक्सेस कर सकेंगे, माफ़ कीजिएगा टू को नहीं, मेटा को एक्सेस कर सकेंगे। इसके बाद इसके अंदर हमें लिखना है transition, transition opening and closing, और इसके अंदर हमें कंपोनेंट लिखेंगे, कंपोनेंट ओपनिंग क्लोजिंग नहीं, ये सेल्फ क्लोजिंग होगा, is equal component, और ये स्ट्रिंग ना ले ले because ये स्ट्रिंग नहीं है, इसलिए हमें यहाँ पर we bind का यूज़ करना पड़ेगा। तो कंपोनेंट हमने लिख दिया। अभी इसमें Transition में हमें क्या क्या यूज़ करना पड़ेगा, देखिए इसका जो नेम होगा वो बेस्ड होगा कि यहाँ पर क्या लिखा है मेटा फील्ड में, तभी हम लोग इसमें अलग अलग Transition लगा पाएंगे। सो वो हमें यहाँ पर लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पर नेम इक्वल स्ट्रिंग लिखने के बजाय हमें यहाँ पर एक वैल्यू देना पड़ेगा, मतलब एक root dot meta dot transition ऐसे लिखना पड़ेगा, इसलिए हमने यहाँ पर कॉलन लिख दिया कि we bind का यूज़ किया हुआ है। यहाँ लिखना है रूट dot meta dot transition, तो इससे हमें वो एक्सेस में मिल जाएगा। अगर ये नहीं आता है हमारे पास तो क्या किया जाएगा, तो फेड को यूज़ किया जाएगा। फेड का हमने ऑलरेडी लॉजिक लिखा हुआ है, एनिमेशन ये वाला, तो ये भी हमें लिखना है, ठीक है। जिसमें नहीं रहेगा उसमें तो कोई एनिमेशन होगा तो ये वाला होगा, तो ये लिख दिया। अभी इसमें मोड भी मैं लिख देता हूँ because mode तो आप ऑलरेडी समझ ही चुके हैं, तो मोड मैं यहाँ लिखता हूँ आउट इन, बस इतना लिखिए, इसको सेव कीजिए, एक बार फिर से देख लीजिए। राउटर व्यू लिखा, we slot component root, हमने यहाँ पर दो चीज़ें अभी इसकी एक बार लिया हुआ है, Transition नेम, और ये नेम हमारा यहाँ से आएगा, जो भी यहाँ पर लिखा होगा उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर हमारा आएगा। फिर यहाँ पर फेड लिख दिया, अगर कोई नाम नहीं आता तो ये फेड को यूज़ कर लेगा नेम के तौर पर। Then हमारा मोड यहाँ आउट इन होगा, हमने कंपोनेंट यहाँ पर लिख दिया हुआ है, transition close, router view close. अभी हमने यहाँ जो हमारा फील्ड आ रहा है, चाहे वह स्लाइड लेफ्ट हो या स्लाइड राइट हो, इसके लिए कोई भी CSS animation लिखा हुआ नहीं है। तो कैसे एनिमेशन होगा, एनिमेशन तो होगा नहीं, हमें इसको लिए लिखना पड़ेगा। तो चलिए क्विकली लिखते हैं इसको। यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर मैंने पहले से CSS लिख के रखा हुआ है, चूँकि ये CSS का क्लास नहीं, इसलिए मैंने इसको क्विकली लिख दिया। तो slide left and slide right के लिए, स्लाइड राइट के लिए हमने यहाँ पर लिखा हुआ है कि फ्रॉम मार्जिन लेफ्ट -100% से टू मार्जिन लेफ्ट में जाएगा 0% तक, की फ्रेम ये हम लोग लिख रहे हैं। फिर स्लाइड लेफ्ट के लिए फ्रॉम 100% से ये मार्जिन लेफ्ट में जाएगा 0% तक। तो ये लेफ्ट राइट आपको समझ में आ रहा होगा। फिर हमने slide left enter from slide left interactive animation लगाया कि 2 सेकेंड स्लाइड लेफ्ट, यहाँ पर जो हमने लिखा हुआ है ये वाला हमारा चलेगा। उसी तरीके से slide right enter from slide right interactive और 2 सेकेंड स्लाइड राइट जो हमने यहाँ लिखा हुआ है। ओके, सो बस इतना लिखना है। और इसलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या एनिमेशन हमें दिखता है, किस तरीके से ये काम करता है। काम करता है समझ में तो आ ही गया होगा, क्या एनिमेशन दिखता है वही हमें देखना है। तो इसको हम लोग रिफ्रेश करें तो देखिए कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा स्लाइड होता हुआ। अबाउट में क्लिक करेंगे तो ये कुछ इस तरीके से स्लाइड होगा, इधर से स्लाइड हो रहा है, एक इधर से स्लाइड हो रहा है। अब लेफ्ट राइट कौन सा है आप समझिए, because किसका लेफ्ट और किसका राइट उसमें कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। सो अबाउट करेंगे तो इधर से और होम करेंगे तो इधर से, दोनों ही रूट में अलग अलग Transition आपको देखने को मिला है, दोनों ही रूट में अलग अलग आपको एनिमेशन देखने को मिलता है। कॉन्टैक्ट में जाएंगे तो वही फेड वाला ही आपको दिखेगा, because हमने उसमें लिख दिया था कि अगर कोई भी मेटा पास नहीं होता है तो फेड बाय डिफ़ॉल्ट यूज़ कर लेना है। और फेड का हमने एनिमेशन इसे यही लिखा हुआ था कि वह फेड होकर दिखेगा। बाकी इन दोनों में लेफ्ट और राइट है। तो इस तरीके से Transition आप लगा सकते हैं पर रूट अगर आपको लगाना है तो। बहुत ही ईजी सा टॉपिक है ये, ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं पड़ता, बस शर्ते आपको CSS animation आना चाहिए लिखना ये वाला, और व्यू Transition आना चाहिए थोड़ा सा बस, बाकी आप अच्छे से इसमें काम कर पाएंगे। बहुत ज़रूरी नहीं होता है इसको अपने एप्लीकेशन में लगाना ही है, Transition होगा ही, नहीं लगाते हैं बहुत लोग Transition, खास करके पूरे वेब पेज एप्लीकेशन में तो नहीं लगाया जाता है, बड़ा ही ऑड सा लगता है। कुछ टैब वगैरह में लगा दिया तो वो अलग बात है, लेकिन पूरे इस तरीके से पेज में लगाना बड़ा ही ख़राब सा दिखता है। देखिए दिख रहा है ना। थोड़ा सा मैं भी और फास्ट कर दें तो थोड़ा सा ठीक लगे, मगर फिर भी मैंने बता दिया एज अ टॉपिक, आप ध्यान में रखिए। इसको करता हूँ कमेंट, ठीक है, इसको कमेंट कर देते हैं। और पहले आप इसको देखिएगा, इस वाले को, उसके बाद आप देखिएगा नीचे, ये अभी हमारा फैड वाला इसमें इफेक्ट आपको देखने को मिल जाएगा। सो इसमें बस इतना ही है Transition में, Transition Vue Router में Transition. इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।